आ गए हैं final voting trends. Final voting trends में अदला बदली हो गई है भाई, कौन होगा इविक्ट, ये अब बड़ा सवाल आता है और किस तरीके से होगा इविक्शन, आज ही वहां पे वीकेंड का वार का शूट है। हर एक चीज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। मैं हूं मंदार और आप देख रहे हैं Act Riders. <coughs> कल रात से मुझे थोड़े से कोरोना वायरस जैसे लक्षण है, तो मैं अभी जाके कोरोना टेस्ट करवा ही लेता हूँ ताकि मन में कोई दिक्कत ना हो। तो इसलिए थोड़े से जो वीडियोज़ है वो वीडियोज़ थोड़े से कम आ सकते हैं क्योंकि रात में बहुत ज़्यादा फीवर था। चलिए बात करते हैं final voting trends की। तो मैं आपको बताना चाहूंगा नंबर वन से लेकर नंबर छह तक कौन है वहां पे। नंबर वन की बात की जाए तो Rubina Dilaik ने अपना जो नंबर है वो नंबर नहीं छोड़ा है और बिल्कुल एक नंबर पे डटी रही है और बहुत अच्छे मार्जिन से Jasmin Bhasin से वो आगे चली गई है। बात की जाए नंबर दो की, तो भाई नंबर दो पे कौन है? नंबर दो पे है वहां पे Jasmin Bhasin. इन दोनों में टक्कर वहां पे थी, लेकिन Jasmin Bhasin को पहले थोड़े से कम Votes थे, वो राहुल के बहुत करीब थी, ऐसा लग रहा था कि राहुल उन्हें क्रॉस करेगा, लेकिन अब ठीक ठाक Votes के साथ वो नंबर दो पे है। बात की जाए नंबर तीन की, तो यहाँ पे राहुल वैद्य को घर में ज्यादा फुटेज नहीं मिल रहा है और ये क्यों कर रहे हैं बिग बॉस पता नहीं। राहुल वैद्य पहले दो तीन हफ्तों में बहुत ज्यादा दिखे, लेकिन अभी जो है उनके सिर्फ कोई वन लाइनर्स हो इतना ही वहां पे दिखाया जाता है, तो इस वजह से लोग भूलने लगे हैं और ऐसा लग रहा है कि राहुल वैद्य अब ज्यादा नहीं दिखाई दे रहे और इस वजह से इनको कम Votes आए हैं। नंबर तीन पे है राहुल वैद्य। नंबर चार की बात की जाए तो नंबर चार पे है अली गोनी। अली गोनी का पहले ही फैन बेस है और घर में भी ये कंटेंट दे रहे हैं और कुछ लोग इनके बहुत ज्यादा बड़े फैन बन चुके हैं और कुछ लोग इनको पसंद भी कर रहे हैं, तो फिलहाल इनको Votes तो आ ही रहे हैं। अब बचे खतरे यानी कि डेंजर जोन में कौन है? डेंजर जोन में वहां पे पांच और छह नंबर के दोनों भी कंटेस्टेंट, अब तक मैंने जितने भी voting trends बताए तो <coughs> उसमें वहां पे Abhinav Shukla छह नंबर पे है थे। तो अब जब बात की जाए इस वोटिंग ट्रेंड में तो Abhinav Shukla आ चुके हैं नंबर पांच पे और final voting trends में Pavitra Punia है नंबर छह पे। लेकिन बात की जाए तो एक बड़ी खबर हमारे पास आ रही है जिसके तहत इस हफ्ते के एंड में वहां पे इविक्शन नहीं हो सकता, क्योंकि बिग बॉस को इविक्ट करना था वहां पे Abhinav Shukla को, उनका सामान लेके गए थे, लेकिन Abhinav Shukla एक अलग ही वे में सबके सामने आ रहे हैं और बहुत ज़्यादा जो है हाँ ऐसा कहते हैं कि कंटेंट वो देने लगे हैं और मियाँ बीबी का जो झगड़ा इन्होंने लगाया है तो ये झगड़ा और भी ज़्यादा बड़ा देखना है बिग बॉस को, क्योंकि इससे मिला है इनको टीआरपी। तो अभिनव तो नहीं जाएंगे, शायद Pavitra Punia को भी वो नहीं निकालेंगे क्योंकि ये कभी कभी बहुत ज़्यादा बड़े झगड़े भी करती है, तो ये दोनों भी वहाँ पे डिजर्विंग है। इस तरीके से कुछ खबरें आ रही है। फिलहाल अगर मेरे पास खबर आएगी कौन इविक्ट हुआ आज शाम से वहाँ पे शूट है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए Act Riders. धन्यवाद।